अगर आपका भी दिल नहीं करता ना घंटों किचन में खड़े होकर फैंसी फ़ूड बनाने का, मगर डिमांड ये है कि खाना आप में स्वादिष्ट है तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम बनाएँगे तीन ऐसी रेसिपीज़ जो खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाने में बहुत ही सिंपल है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली रेसिपी में हम लेंगे पैन में या फिर कढ़ाई में तेल। तेल के गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे ज़ीरा, फिर उसमें डालेंगे मिर्च। मिर्च को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये थोड़ी सी क्रंची ना हो जाए, आई मीन क्रिस्पी ना हो जाए, तब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। फिर इसे अच्छे से मिलाएंगे और सर्व करेंगे सिंपल प्लेन रोटी के साथ। साथ में लेंगे मक्खन, चाय और एंजॉय करिए ये बहुत ही टेस्टी एंड इजी रेसिपी। तो चलिए बढ़ते हैं दूसरी रेसिपी की तरफ। तो इसके लिए हम लेंगे दो कटोरी गेहूं का आटा, इसमें डाल देंगे रात की बची हुई दाल एक कटोरी, साथ में डाल देंगे एक चम्मच वेजिटेबल ऑयल और थोड़ी सी हरी मिर्ची। तो यहाँ पे मैं प्याज डालने भूल गई थी, आप प्याज भी डाल लेना। तो यहाँ पे मैंने इसमें एक कटोरी दाल की और डाल दी है ताकि हमें पानी की नीड ना रहे। तो बस ऐसे ही अच्छे से मसल मसल के हम डो तैयार करेंगे। डो को हमने ना तो ज़्यादा सख्त रखना है और ना ही ज़्यादा पतला, बस सॉफ्ट सा रखना है जिससे कि हमारे पराठे खाने में बहुत स्वाद लगे। तो बस अब डो तैयार हो गया है। तो यहाँ पे हम रोटी बेलेंगे। उसके बाद हम इसमें लगाएंगे एक चम्मच तेल और फिर इसे फोल्ड कर लेंगे ट्रायंगल शेप में और इसे फिर से बेल देंगे। वैसे तो आप सिंपल रोटी बनाकर भी उसका पराठा बना सकते हो, लेकिन मुझे ऐसे अच्छा लगता है तो मैंने ऐसे बना लिया। अगर आपके पास बची हुई कोई सूखी सब्ज़ी भी पड़ी हो ना, तो आप उसे भी अच्छे से मैश करके आटे में डाल के उसका डो बना के ऐसे पराठे बना सकते हो, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो बस अब इन्हें दोनों साइड से अच्छे से सेकेंगे, फिर हम इसे सर्व करेंगे मक्खन के साथ। आप जैसे चाहे वैसे सर्व कीजिए। तो देखा ना कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये पराठा, और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए बढ़ते हैं अब तीसरी रेसिपी की तरफ। तो इसमें ये है कि हम लेंगे एक पराठा या फिर आप रोटी ले लीजिए, उसमें हम लगा देंगे मक्खन बीच में, और फिर आपके पास जो भी सब्जी पड़ी हो ना वो डाल दीजिए। अब मेरे पास यहाँ पे पड़ी थी सोयाबीन की भुर्जी, तो मैंने इसमें वो डाल दी, ऊपर से लगा दी टोमेटो केचप और फिर मैंने डाल दिए इसमें कुरकुरे। इससे ये इतनी ज़्यादा क्रंची बनी थी ना ये फ्रैंकी। तो बस कुरकुरे के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। यहाँ पे मैंने डाले हैं मसाले वाले प्याज और साथ ही में डाल देंगे हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आपको याद रखना है, पतली वाली डालनी है, मोटी वाली नहीं, वो बहुत ज़्यादा उसमें मिर्च होती है। तो बस अब इसे फोल्ड करेंगे और एंजॉय करेंगे गर्मा गर्म। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई ना तो लाइक शेयर।